नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अनटोल्ड विद rakesh kumar में। आज हम ऐसे पत्रकार की बात करने वाले हैं जो पत्रकार न किसी से डरता है न किसी के आगे झुकता है, जिसके बेखौफ अंदाज और बेबाक बोल से पूरी दुनिया वाकिफ है। उनके तीखे सवालों से सत्ताधारी पार्टी के प्रवक्ता कांपते हैं। जब भी वह सवाल करता है तो यह नहीं देखता है कि सामने कांग्रेस है या फिर bjp है। जी हाँ, आप मेरे अंदाज और मेरे शब्दों से आप समझ गए होंगे कि मैं बात कर रहा हूँ अभिसार शर्मा की। अभिसार शर्मा अपने बेखौफ अंदाज और अपनी बेबाकी के लिए जाने जाते हैं। जब भी उनके सामने सत्ताधारी या फिर कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता आए हैं तो वो सवाल पूछने से नहीं हिचकिचाए हैं और यही कारण है कि जनता ने इस आवाज़ को अपनी आवाज़ बनाया और उनको इतना प्यार दिया और अभिसार शर्मा को पलकों पर बिठाया।
तो ये नतीजा तो होगा ही।
ये सरकारी स्तर पर रीथिंक हुआ है। लगातार प्रधानमंत्री rahul gandhi से मुलाकात करते रहे, चिदंबरम जी से बात करते रहे।
तो मैंने बाबा रामदेव का वो चेहरा देखा था, उस चेहरे में एक, एक हताशा थी, एक हार भी थी।
क्या ये अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के एक नए अध्याय का, एक नए चैप्टर का आगाज?
आज हम बात करने वाले हैं अभिसार शर्मा के जीवन से जुड़ी उन तमाम बातों के बारे में जिनसे आप परिचित नहीं हैं। कुछ अनछुए, कुछ अनकहे पहलू हैं जो मैं आपके सामने रखने वाला हूं। तो आइए शुरुआत करते हैं। वहीं पर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अभिसार शर्मा का जन्म 13 अगस्त 1972 को नई दिल्ली के एक मध्यम वर्गीय ब्राह्मण परिवार में हुआ। उनके पिता एक सरकारी कर्मचारी थे, उनकी माँ गृहिणी है। उनके परिवार में एक छोटा भाई है और उनकी बहन भी है और उनकी शादी भी हो चुकी है। उनकी पत्नी का नाम सुमन है। उनके दो बच्चे हैं जिनमें से एक का नाम शिवांश है। अभिसार शर्मा ने अपनी स्कूली शिक्षा केंद्रीय विश्वविद्यालय टैगोर गार्डन नई दिल्ली से की। इसके अलावा अभिसार शर्मा ने पंजाब विश्वविद्यालय से विज्ञान में स्नातक किया और वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में विद्या भवन नई दिल्ली से उन्होंने पत्रकारिता का डिप्लोमा प्राप्त किया। अभिसार शर्मा के पास विज्ञान स्नातक की योग्यता है और उन्हें पत्रकारिता में डिप्लोमा होने के बाद उन्होंने वाद विवाद प्रतियोगिताओं में भी भाग लिया और कई पुरस्कार जीते। एक पत्रकार के रूप में अपनी यात्रा शुरू करने से पहले अभिसार शर्मा ने फ्रीलांस काम किया और उन्होंने Hindustan Times, All India Radio और उन्नीस सौ पचानवे में न्यूज़ ट्रैक मैगजीन के साथ काम किया। क्या उन्नीस सौ छियानवे में वो न्यूज़ ट्रैक मैगजीन से अलग हो गए। उसके बाद वो लंदन चले गए, वहाँ BBC से जुड़ गए। BBC से वे बतौर प्रोड्यूसर उन्होंने काम किया। करीब दो वर्षों तक उन्होंने साइंस पर आधारित प्रोग्राम किए। 2001 में उन्हें BBC दिल्ली ब्यूरो की कमान सौंपी गई। 2003 तक अपने काम को बखूबी से अंजाम दिया। BBC से अलग होने के बाद अक्टूबर 2003 में अभिसार शर्मा एनडीटीवी में आ गए और उनका यह सफ़र अक्टूबर 2007 तक बना रहा।
एनडीटीवी में आने के बाद उन्होंने कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय खबरों को कवर किया और साथ में गुस्ताखी माफ एक नया प्रयोग था टीवी जगत में, एक नया व्यंग्य के रूप में शो था जो कि अभिसार शर्मा लेकर आए थे। और एनडीटीवी से अभिसार शर्मा को काफ़ी पहचान मिली, परंतु यहाँ से उनके साथ एक विवाद भी जुड़ गया। अभिसार शर्मा की पत्नी आरएएस अधिकारी थी, उन पर आरोप लगाया गया कि उन्होंने अपने पद का दुरुपयोग करके एनडीटीवी से विदेशों से करोड़ों रुपए की टैक्स चोरी की है। उन पर यह आरोप लगे रहे, परंतु अभिसार शर्मा ने हार नहीं मानी। तेरह सालों की लंबी लड़ाई के बाद अभिसार शर्मा ने यह लड़ाई कोर्ट में जीत ली। एनडीटीवी से अलग होने के बाद अभिसार शर्मा इंडिया टुडे आज तक में चले गए और आज तक में अभिसार शर्मा डिप्टी एडिटर के रूप में भी उन्होंने काम किया और यहाँ पर कई अहम खबरों को वो ब्रेक करते थे। अभिसार शर्मा यहाँ पर पाँच साल और तीन महीनों तक आज तक के साथ जुड़े रहे। दिसंबर 2012 में उन्होंने आज तक को छोड़ दिया, जी न्यूज़ को ज्वाइन किया। कुछ ही समय बाद उन्होंने जी न्यूज़ से इस्तीफा दे दिया और 2013 में वह एबीपी न्यूज़ से जुड़ गए। एबीपी न्यूज़ के साथ उन्होंने लंबी पारी खेली। अभिसार शर्मा के अपने इस लंबे सफर में उन्होंने कई चैनलों के साथ किया, परंतु उनके सवाल पूछने का लहजा और उनके तेवर कभी भी नरम नहीं पड़े। उनके तीखे सवाल और तलख सवाल सत्ता से और सत्ता के कानों में यूं ही गूंजते रहे और ऐसे सवालों का सामना तमाम प्रवक्ताओं को करना पड़ा।
साहब, अंत में उन्होंने कब्रिस्तान वाला मुद्दा भी छेड़ दिया।
सड़कों की बात करी। अरे भाई, तो अगर उत्तर प्रदेश में सरकार कब्रिस्तान बनवा रही है तो उसकी चर्चा नहीं होगी
तो जब चुनाव आयोग उन्हें दोषी एक तरह से मान चुका है,
तो उसकी बात हम कहेंगे कि नहीं कहेंगे?
मगर उन पर अंकुश था। विजय बहादुर पाठक साहब, इस बड़ी बात को आप कैसे भूल रहे हैं? उन पर अंकुश था,
किस बात का अंकुश था? इस रैली की अनुमति थी, अनुमति हमने लिया था, प्रशासन ने हमको
उन पर अंकुश लग गया था। योगी आदित्यनाथ को इजाजत नहीं थी लखनऊ में कोई रैली करने की, इजाजत नहीं थी।
नहीं। योगी आदित्यनाथ को लखनऊ में रैली नहीं करने की कोई इजाजत का पत्र हमारे पास नहीं था।
नहीं, हद हो गई है बिल्कुल। विजय बहादुर पाठक साहब, जो चीज सामने है, जो चीज रिकॉर्ड पे है। शुक्ला, मेरे सवाल सुनिए, मैं क्यों ना मानूं कि यह भाषण पूर्णतः सियासी था।
जी। अरे
देखिए, संतोष पाटिल कर्नाटक से चुनाव सवाल पूछते हैं कि आप पर बासवेश्वर जी का क्या असर रहा है, और इत्तेफाक देखिए 12 मई को कर्नाटक में चुनाव है, तो यह तो पूरी तरह से प्लांट किया गया था ना।
नहीं जी पूरा असर रहा है, जाति तोड़ने का असर रहा है, पूरा पूरा असर है। देखिए बिल्कुल प्लांट नहीं था, प्रधानमंत्री जी का नेचुरल भाषण था।
प्रेम शुक्ला, प्रधानमंत्री कल कहते हैं कि हमने यमन से 5 से 6 हजार भारतीयों को निकाला और ऐसा पहले कभी नहीं हुआ।
जी। जिस तरह से सुविधाएं दी गई, मुझे पता है इराक वाली घटना का जिस तरह से आप जिक्र किया, किस तरह से उस जमाने में भी अराजकता का माहौल था, जिस तरह से भगदड़ थी, जिस तरह से आशंका थी, ये कभी नहीं हुआ है भैया।
नहीं, वही तो बात है प्रेम, प्रेम वही तो बात है कि पहले भी ऐसा हुआ है और उस वक्त एक लाख पचहत्तर भारतीयों को निकाला गया। प्रधानमंत्री से क्यों भूल गए प्रेम शुक्ला?
जिस तरह से जिस विदेश मंत्रालय बहुत साथ जाता था, आज हर भारतीय के साथ पूरी सरकार खड़ी होती है।
ठीक है, मगर आपने मेरे उस सवाल का जवाब नहीं दिया, आपने मेरे उस सवाल का जवाब नहीं दिया प्रेम शुक्ला कि 1990 में Air India Guinness Book of World Records में आ गया था।
इसमें निश्चित तौर पर जो है मैंने सवाल का जवाब दिया, आप चूंकि सवाल का जवाब।
अभिसार शर्मा के यही तीखे सवाल और तीखे तेवरों के कारण अभिसार शर्मा को इसकी कीमत भी चुकानी पड़ी। अभिसार शर्मा ने 2018 में सुल्तानपुर में एक व्यापारी की हत्या को नरेंद्र modi जी की एक दिन पहले नरेंद्र modi ने बयान दिया था कि यूपी में कानून व्यवस्था बहुत ही बढ़िया है। अभिसार शर्मा ने पूछा था कि अगर इस प्रकार से व्यापारी की हत्या हो जाती है तो प्रधानमंत्री ने जो एक दिन पहले ऐसी बातें कही थी, bjp और प्रधानमंत्री modi के ऐसे वादों की यह घटना पोल खोलती है। यही कारण था कि अभिसार शर्मा को उस चैनल ने लंबी छुट्टी पर भेज दिया।
कि एक दिन मैं एंकरिंग कर रहा था और सुल्तानपुर में एक रेस्टोरेंट मालिक पर गोली मार दी जाती है। दो दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र modi लखनऊ में थे और उन्होंने कहा कि आप आइए उत्तर प्रदेश में निवेश कीजिए क्योंकि यहां लॉ एंड ऑर्डर सुधर चुका है। अब मैंने सिर्फ इतना कहा कि प्रधानमंत्री दो दिन पहले आश्वासन दे रहे थे और आज क्या हो गया, इसके अलावा मैंने कुछ नहीं कहा। उसके चलते मुझे पंद्रह दिन की छुट्टी पर भेज दिया गया। वापस आना मैंने सही नहीं समझा। मैं निकलना भी चाहता था क्योंकि मैं समझ रहा था कि मुख्य धारा की मीडिया अब पत्रकारिता करने के लायक।
एबीपी न्यूज़ ने अभिसार शर्मा को लंबी छुट्टी पर भेज दिया। अभिसार शर्मा भी समझ चुके थे कि अब यहाँ पर काम करना सही नहीं होगा और अभिसार शर्मा ने उस चैनल से इस्तीफा दे दिया। और आज के समय में Abhisar Sharma H W news, news click जैसे कई प्लेटफॉर्म हैं जहां पर वो यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपनी बात भी रखते हैं, उन संस्थाओं से भी वो जुड़े हुए हैं। अभिसार शर्मा को अपनी पत्रकारिता के लिए कई अवार्ड भी मिले हैं। अभिसार शर्मा को अपने क्षेत्र की उत्कृष्ट पत्रकारिता के लिए 2008 में Ramnath Goenka memorial foundation award जीता था और जून 2017 में ऑपरेशन लाल जंगल के लिए मानवाधिकार 2016 की सर्वश्रेष्ठ कहानी के लिए उनको रेड इंक ट्रॉफी से भी नवाजा गया। अभिसार शर्मा को गाने का भी शौक है और बहुत कम लोग जानते हैं कि अभिसार शर्मा लेखक भी है, उन्होंने कई किताबें भी लिखी हैं। अभिसार शर्मा ने conundrum trilogy, the eye of the predator, the dark side of me, the image of the manchet नामक कई पुस्तकें उनकी प्रकाशित हो चुकी हैं। तो अभिसार शर्मा से जुड़ी हुई ये तमाम बातें थी। यही कारण है कि अभिसार शर्मा ने अपनी पत्रकारिता और अपनी ईमानदारी के कारण ही अभिसार शर्मा को लंबी लड़ाई लड़ने लगी और संघर्ष करना पड़ा और आखिरी में सत्ताधारी पार्टी के कारण ही उनको एबीपी न्यूज़ से निकाला गया। और आज के समय में भी अभिसार शर्मा ने हार नहीं मानी, अपने बलबूते पर वो जनता की आवाज़ उठा रहे हैं और निर्भीक और बेबाक पत्रकारिता कर रहे हैं। अभिसार शर्मा के सफ़र के बारे में यह जानकर आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आगे आप किस पत्रकार, किस राजनेता, किस नेता पर उनकी बायोग्राफी, उनके जीवन के बारे में आप बातें जानना चाहते हैं, मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आने वाले वीडियोज़ की सूचना पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।